Hello friends, welcome back to my channel. आज हम कॉलर नेक बनाएंगे। ये मैंने तीन इंच पे मार्क लगाया है, आगे और पीछे दोनों गले रखे हुए हैं। एक इंच की गहराई देंगे हम पीछे वाले नेक को। उसके बाद आगे वाले के ऊपर मैंने तीन इंच की गहराई दी है इस तरीके से। और अब हम इसको गोलाई देकर कट कर देंगे इस कपड़े को। आगे वाले पार्ट को इस तरीके से ओपन करेंगे। ये मैंने पट्टी बना रखी है गले की पहले से। इसकी अंदर की गहराई है चार इंच और एक इंच इस पट्टी की चौड़ाई है। कॉलर को मैंने डबल कर रखा है इस तरीके से गले को। ये हमारा आया है नौ इंच और मैं इसको ले रही हूँ यहाँ पर आठ इंच। दो इंच मैंने इस तरीके से गोलाई दे दी है और एक एक इंच का मैं इस तरीके से चौड़ाई ले रही हूँ। फिर से हम एक बार नाप के देख लेंगे कि हमारा ये नौ इंच आ रहा है कि नहीं आ रहा। थोड़ा सा कम पड़ रहा है तो हम इस तरीके से आगे इसको बढ़ा देंगे कपड़े को। थोड़ा सा हम एक्स्ट्रा लेंगे कॉलर को।
मैंने एक सिंगल कपड़े से अटैच कर लिया है कॉलर को। इसके बाद हम उसी नाप का एक कपड़ा और लेंगे नीचे और इसके ऊपर हम अंदर की साइड से सिलाई लेंगे एक। हम कुर्ती को इस तरीके से बिछा देंगे और हम बीच में एक छोटा सा निशान लगाएंगे। और कुर्ती को मैंने सीधा रखा है और देखिए सीधा करके कॉलर को नीचे की साइड से मैं अटैच कर रही हूँ। कॉलर हमारी अटैच तो हो गई है, लेकिन थोड़ा सा मैंने कॉलर को एक्स्ट्रा रखा था। अब हम उसको देखिए इस तरीके से सेट करके बिल्कुल फिक्स नाप से हम यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। उसके बाद एक्स्ट्रा कपड़े को हम कट कर देंगे।
कॉलर को हम सीधा करेंगे अच्छे से, कैंची की सहायता से कॉर्नर को अच्छे से बाहर निकालते हुए फिनिशिंग के साथ। और उसके बाद हम अब इसके ऊपर बाहर की साइड से देखिए इस तरीके से मैंने लगाया इसको, बाहर की साइड से एक सिलाई से हम फिनिशिंग के साथ इसको अटैच कर दें। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें, अगर कहीं पर कंफ्यूज हुआ हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस करें। Thanks for watching, bye bye.